Good morning all dear student. If you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. In this video you are watching gyansetu sugam Workbook solution English page number 56. So let start the video. इस वीडियो में देख रहे हैं कि this picture is about yesterday, यानी इस पिक्चर में जो चीज़ देख रहे हैं तो यस्टरडे के बारे में बताया जा रहा है। और look at the pictures and write simple sentences using was और वेयर। वाज और वेयर को प्रयोग करना है और जो आपके पास गतिविधि दिखाई दे रहा है उस पर आपको छोटे-छोटे से सेंटेंस को बनाना है। तो यहाँ पर देख रहे हैं ये बाल कटवा रहे हैं, ये देख रहे हैं शाम में ये तैर रहे हैं और ये रात में पढ़ाई कर रहे हैं और ये देख रहे हैं आम को तो-, तोड़ रहे हैं। तो इसी पर मिलता जुलता आपको वाक्य बनाना है। कैसा वाक्य बनेगा ये रहा आपके पास, देख रहे हैं ध्यान से। तो we were getting our hair cut in the afternoon, क्या लिखेंगे अच्छी तरह से देखिए, we were getting our hair cut in the afternoon. दूसरा सेंटेंस क्या बनाएंगे, I was swimming in the evening, हम शाम में तैर रहे थे, ये भी लिखना है। उसके बाद क्या बनाएंगे, I was reading at night. उसके बाद बनाएंगे we were mangoes plucking in the morning. तो इस तरह से सेंटेंस को आप देखें, इस तरह से अच्छी तरह से बनाने का प्रयास करेंगे। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन को आपको बताया जा रहा है, यहाँ पर गतिविधि जो देख रहे हैं यहाँ पर ये कह रहा है कि the sentences given below have some error, कुछ यहाँ पर गलती दी हुई है उसको आपको सुधार करना है। तो सुधार क्या करेंगे, कैसे करेंगे, तो चलिए इसको देखते हैं। They were cleaning their room yesterday evening, इस तरह से बच्चों अब बनाने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, लिखेंगे she was dancing last Monday. उसके बाद लिखेंगे यहाँ पर I was washing clothes yesterday at six o'clock. इस तरह से बच्चों आप देखिए आपका पेज नंबर 56 कंप्लीट हो जाता है। आइए चलते हैं 57 में। 57 की बात करें तो यहाँ पर दी हुई है डिस्क्राइबिंग वर्ड्स, कौन कौन सा ऐसा वर्ड है जिसको वर्णन किया जा रहा है कि वर्णन करते हुए आपको इस कहानी में आगे बढ़ना है। तो यहाँ देख रहे हैं एक कस्टमर है और ये फल बेचने वाले हैं, ये दोनों में आपस में बातचीत हो रही है और यह बातचीत करते हुए आपको क्या करना है, इसी से आपको सवाल का जवाब करना है जो आपके पास क्वेश्चन दी हुई है। तो यहाँ पर देख रहे हैं फर्स्ट क्वेश्चन दिया है कि आंसर द क्वेश्चन कि how many peoples are there. इस चित्र में, इस कहानी में जो आप पढ़ रहे हैं कितने पर्सन हैं, यहाँ देख रहे हैं एक, ये दो, ये दो पर्सन इसमें हैं। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे कि टू पीपल आर देयर, यहाँ पर कितने पे हैं, दो आदमी हैं जो कि इस कहानी में दी हुई है। इसी तरह से आपको लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को क्या कह रहा है कि how much he pay for 6 apple, 6 apple के लिए कितने रुपये दिए हैं, तो 6 एप्पल के लिए 50 रुपये दिए हैं। तो इसी तरह से आपको लिखना है। क्या लिखेंगे, 50 रुपीज़ ही पे फॉर 6 एप्पल, यानी 6 तो एप्पल जो लिए उसको 50 रुपया पेमेंट किया गया है। उसके बाद कहता है identify describing words from the dialogues. इसमें जो आप देखें डिस्क्राइबिंग वर्ड को, इसमें जो भी आपको डिस्क्राइबिंग वर्ड वर्णन करने वाला वर्ड है तो उसको आपको यहाँ पर लिखना है। तो लिखेंगे क्या, ग्रीन, एल्स, सिक्स और प्लीज। इस तरह से बच्चों देखिए आपका ये सेंटेंस कंप्लीट हो जाता है। और यहाँ पर क्या कर रहा है कि आइडेंटिफाई And underline the describing words, यानी एडजेक्टिव, आपको एडजेक्टिव कौन कौन सा है उसको आपको अंडरलाइन करना है। तो यहाँ लगाएंगे टॉल, शॉर्ट, ओल्ड, ये न्यू आपका है। यहाँ आप देख रहे हैं स्वीट है, तो स्वीट को भी लगाएंगे यहाँ पर, देख लीजिए अच्छी तरह से, ये आपका स्वीट है। स्वीट का मतलब मीठा होता है। ये सभी क्या है, ये एडजेक्टिव हैं। उसी तरह से यहाँ भी आपको देखना है कि यहाँ पर एडजेक्टिव आपका क्या क्या है। तो यहाँ पर अच्छी तरह से इसको देखकर बच्चों समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ स्विमिंग देखिए, ये तैर रहा है, ये भी आपका एडजेक्टिव है। यहाँ आपका ब्लू है, स्विमिंग ये तैर रहा है, ये एडजेक्टिव नहीं है। ये आपका ब्लू है, यानी कमीज आपका ब्लू है, नीला है। ये आपका हॉट मैंने गर्म है, ये भी आपका क्या है, ये एडजेक्टिव है। ये रेड मैंने लाल है, इस तरह से इसको लिखेंगे। और यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर देख रहे हैं आपको क्या दिखाई दिया, यहाँ पर सावर लिखेंगे, इसको अंडरलाइन स्मॉल छोटा, ये ब्लू अंडरलाइन करेंगे, बी को अंडरलाइन करेंगे, हॉट, ये थिन, ये फैट, रेड और हैवी, ये सभी क्या हैं, ये आप एडजेक्टिव को देखें, इस तरह से आप लिखने का प्रयास करेंगे। अब यहाँ पर क्या कह रहा है कि choose the right describing word for the given pictures. इस पिक्चर के माध्यम से आपको देखना है कि डिस्क्राइबिंग वर्ड इसमें लिखा हुआ है आखिर कौन सा है। तो rewrite the sentences in the given blanks, ये खाली जगह में जो दिया है इसी को आपको भरना है। तो चलिए इसको भरते हैं, आखिर इसमें हम क्या भरेंगे। यहाँ पर देख रहे हैं क्या है कि ए लॉन्ग नेक, तो इसमें देखिए शॉर्ट तो नहीं है, इसका जिराफ का गर्दन कैसा है, ये लंबा है। यदि ये लंबा है इसको लिखेंगे लॉन्ग, ये शॉर्ट नहीं लिखेंगे, थिन नहीं लिखेंगे। तो इस तरह से समझ गए। अब यहाँ पर लिखेंगे ये बेबी कैसा है, ये हॉट है, हॉट मैंने गर्म होता है, ये गलत हो गया। स्मॉल है तो स्मॉल लिखेंगे, लार्ज है तो बड़ा, तो बड़ा तो नहीं है, तो यहाँ आपको क्या लिखना है, स्मॉल। चलिए इसमें यहाँ पर लिख देते हैं small, S M A double L, a small baby, ये हो गया। अब सी नंबर में लिखेंगे ये घर कैसा है, ये घर को देख रहे हैं थिन है नहीं, शॉर्ट है नहीं, बिग है, तो यहाँ पर आपको लिखना चाहिए ए बिग हॉर्स। क्या लिखेंगे यहाँ पर लिखिए ए बिग हॉर्स, एक बड़ा घर है। अब यहाँ पर लिखेंगे ये बिग लार्ज ब्यूटीफुल, तो ये बिल्ली कैसी है, ये बिल्ली को देखकर आपको लिखना है, तो बहुत सुंदर दिखाई दे रहा है, तो इसको लिखिए beautiful, B E A U T I F U L, beautiful मैंने सुंदर, एक बिल्ली कैसी है, सुंदर दिख रही है। अब यहाँ पर क्या लिखेंगे, यहाँ खाली जगह है और एक गर्ल टॉल स्मॉल, तो ये कैसी है, ये टॉल है, लंबे हैं, ये देख रहे हैं ये लड़की लंबी है, तो यहाँ क्या लिखेंगे, टॉल लिखिए, शॉर्ट नहीं लिखना, यहाँ लिखेंगे tall, T A double L, tall हो गया। इस तरह से बच्चों देखिए आपका डिस्क्राइबिंग वर्ड के सहारे से ये आपका कंप्लीट हो जाता है। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं यहाँ पर लेट्स प्ले रोल प्ले। यहाँ पर कुछ खेल करने के लिए कहा है, अपनी गतिविधि के साथ खेल कीजिए। और यहाँ कह रहा है लेट्स राइट, कुछ लिखिए, find the information about the elephant and write it about five line to describe them. यहाँ पर जो हाथी के बारे में कुछ दिया हुआ है, इस पर आपको अपनी मनपसंद से पांच लाइन को लिखना है जो आपको अच्छा लगे, जो डिस्क्राइबिंग वर्ड से पूरा करता हो। तो बच्चों इसको लिखेंगे the can carry the wood और he has strength They are from the forest. उसके बाद लिखेंगे दे ईट लीव्स, वो पत्तियां खाते हैं। और he has a long trunk, उसके सूंड लंबे होते हैं। अब लिखेंगे कि joy is a positive emotion that elephant often express by bellowing and blaring in the wild. इस तरह से बच्चों आप देखिए इसे लिखेंगे और ये पेज आपका 58 कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पर देख रहे हैं पेज नंबर 59 की बात करें तो यहाँ पर read the text and answer the following question. यहाँ पर कुछ कहानी दी हुई है, इस कहानी को पढ़कर आपको यहाँ आंसर लिखना है। तो यहाँ पर कहानी को आप अच्छी तरह से पढ़ लिए होंगे। Shiva and her family are visiting a zoo. वो जू चिड़ियाघर देखने गए थे। Her father is driving a long black car. वो उसके पिताजी जो है driving car long black car से गए हैं। और Shiva is wearing a beautiful hat, उस माथे पर अपना टोपी लगाए हुए हैं। तो इस तरह से कहानी में आप देखें और यह क्वेश्चन कर रहा है what is this story about, tick the correct option. ये कह रहा है स्टोरी जो दी हुई है ये किसके बारे में है, ब्लैक कार के बारे में है, विजिट टू जू के बारे में है, या ब्यूटीफुल ड्रेस के बारे में है, या ब्यूटीफुल एनिमल्स के बारे में है। तो यहाँ आप देख रहे हैं यहाँ जू के बारे में बताया जा रहा है, तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2 आपका सही होगा। आइए बी नंबर की बात करें तो fill in the blanks with correct option describing word. तो यहाँ पर जो डिस्क्राइबिंग वर्ड लिखी दी हुई है ब्लैक, रेड, ब्यूटीफुल। तो शिवा फादर ड्राइव ए क्या लेके गया था, तो आपको यहाँ पर देखना है और इसी को देखकर आपको आगे लिखना है। तो क्या लिखेंगे यहाँ पर, अच्छी तरह से आप जान रहे हैं। तो यहाँ पर वो क्या लेके गए थे, ब्लैक कार। क्या है कि her father is driving a long black car. तो यहाँ डिस्क्राइबिंग वर्ड क्या होगा, ब्लैक होगा। तो यहाँ पर आप लिखेंगे black, B L A C K, यानी जो कहानी में यहाँ पर पढ़ रहे हैं उसी को आपको लिखते हुए चलना है। अब यहाँ कहता है elephant has a trunk short happy long. क्या आप जो एलिफेंट देखें क्या लॉन्ग ट्रंक है, तो यहाँ आप देखिए लॉन्ग है, तो इसी को आपको भरना है, अपने मन से कुछ नहीं भरना है। यहाँ लिखेंगे लॉन्ग ट्रंक। तो इस तरह से देखिए आपका डिस्क्राइबिंग वर्ड से ये आपका कंप्लीट हो जाता है। अब 3 नंबर की बात करें, lion has teeth and nails sharp blunt long. तो ये क्या होगा, आपको इसी कहानी से पढ़ना है और लिखते हुए चलना है कि आखिर यहाँ पर क्या होगा। तो लायन हैज ए शार्प होगा, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ भी है, तो यहाँ देख रहे हैं कि लायन हैज शार्प है, तो लायन हैज क्या होगा, शार्प होगा। तो यहाँ पर लिखिए sharp, S H A R P, sharp. इस तरह देखिए आप लिखेंगे हिप्पोपोटामस इज, तो हिप्पोपोटामस के बारे में यहाँ पर दी हुई है कहानी में, देखिए आपको कहीं पर लिखा हुआ हिप्पोपोटामस, देखिए ये है, तो hippopotamus is happy in the water. तो यहाँ क्या है, ये हैप्पी हैं, ये खुश हैं, तो यहाँ आपको क्या लिखना है, happy, H A double P Y, happy in the water. Hippopotamus जो है पानी में वो खुश हैं। इस तरह से आप देखिए आपका कंप्लीट हो जाता है। अब क्वेश्चन का रहा है कि answer the following question, what does the Shiva's father drive. वो क्या चला रहे थे, कैसे चला रहे थे, तो कैसे वो जू जा रहे थे चिड़ियाघर में, तो उसी के बारे में आपको लिखना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या लिखेंगे कि Shiva's father drive a long black car.
और सेकंड क्वेश्चन है how are peacock feather, peacock के फेदर कैसे थे, मोर के पंख कैसे थे। लिखेंगे पीकॉक फेदर आर सिनी ब्लू थे। अब यहाँ लिखेंगे who is small and elephant is lion, तो ये लिखेंगे a lion is a small, जबकि हाथी बड़ा है और लायन छोटा है। नेक्स्ट क्वेश्चन के write down the describing words from the text above. तो यहाँ टेक्स्ट एबव में जो भी डिस्क्राइबिंग वर्ड है उसको लिखना है driving, blue, small, happy, sharp. इस तरह से बच्चों आपका देखिए पेज नंबर 59 आपका कंप्लीट हो जाता है। आइए चलते हैं 60 पेज पर। तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है तो सीफा, पुनीत, नीरू, अनीता, रितु, ये ब्रेव है, नटी है, टॉकटिविटी है, जनरेशन है या क्वेट है। तो इसमें आपको टिक लगाना है कि आखिर सही इसमें क्या होगा। तो आप देख रहे हैं इस तरह से आपको कहा जा रहा है, इस तरह से इसे कंप्लीट करेंगे। आइए चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन में। फोर्थ क्वेश्चन की बात किया जा रहा है कि go through the worksheet to find new words and find their meaning from the dictionary, some of the words are given below. जो दिया हुआ है इसमें आपको नए नए शब्द को लिखना है अपनी डिक्शनरी से। तो ये रहा, इस तरह से लिखेंगे, ब्रेव का फेयरलेस लिखेंगे, नटी का इमेच्योर लिखेंगे और टॉकेटिव लिखेगा वॉल्यूबल लिखेंगे, जेनरस का लिखेंगे हैंडसम लिखेंगे, क्वेट का फुल्ली लिखेंगे। इस तरह से आइए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 में। Write two sentences for each picture using describing word. यहाँ पिक्चर को देखकर आपको डिस्क्राइबिंग वर्ड के साथ एक वाक्य को बनाना है, दो दो वाक्य करके बनाना है। तो चलिए इसको कैसे बनाएंगे इसको देखते हैं। तो इसको लिख दीजिए बच्चों कि Ram is a good boy. उसके बाद यहाँ क्या लिखेंगे इसके बारे में भी लिखना है। यहाँ लिखेंगे ही इज स्माइलिंग, वह मुस्कुरा रहा है। तो यहाँ इसके बारे में लिखना है, क्या लिखेंगे, यहाँ लिख दीजिए शी इज ए गर्ल, ये लिख दिए, वह लड़की है। शी इज ए सैड, ये कैसे हैं, ये उदास हैं। तो यहाँ पर लिख दीजिए शी इज सैड, वो क्या है, वो उदास हैं, ये लिख दीजिए। अब यहाँ क्या लिखेंगे, इट इज टी, ये क्या है, ये चाय है। तो यहाँ पर लिखेंगे इट इज टी, इसका मतलब होता है ये चाय है। और ये कैसा है, ये देखने गर्म है, तो यहाँ पर लिख दीजिए इट इज हॉट, ये कैसा है, ये गर्म है। बच्चों इस तरह से देखिए आपका पेज नंबर 11 कंप्लीट हो जाता है। बच्चों वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए न्यू न्यू अपडेट पाने के लिए। और gyansetu के जितनी भी वर्क पड़ी हुई है प्लेलिस्ट में है, सारी वीडियो को जाकर देखें और आप अपना वर्कशीट को तैयार करें, क्योंकि इसी से अधिकतर क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। Thank you for watching my video.